ये है दैनिक प्राताकाल काट डिजिकल एडिशन प्राताकाल लाइफ मुख्य मंत्री उद्धो ठागरी की पतनी रश्मी ठागरी के खिलाफ अभद्र टिपणी करने वाले जितेन गजरिये की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है इस मामले में उन्हें हिरासत में लेने के लिए पुड़े साइबर सेल के टीम मुंबई पहुंची है जिदेन ने ट्वीटर पर रश्मी ठागरे के खिलाफ आपत्य जनक टिपणे की थी हालांकि इस मामले पर अब सियासत भी शुरू हो गई है बीजेपी नेताओं ने महाविकास अघाडी नेताओं को घेरना शुरू कर दिया है बीजेपी नेता चित्रावाग ने कहा कि कानून सब के लिए एक होता है शिरसेने के मंत्री गुलाब राव पाटिल ने बीजेपी सांसद हेमा मालनी के लिए अब शब्दों का इस्तमाल किया था क्या ये गलत नहीं है इस पर महारास्ट सरकार कब कारवाई करेगी वहीं दूसरी तरब बीजेपी विधायक और प्रवक्ता रामकदम ने कहा कि महारास्ट सरकार विरोधी दल के साथ अपना पॉलिटिकल हिसाब किताब पूरा करने में लगी हुई है महारास्ट सर सब्सक्राइब ने लोगों के सामने कहा था आये दिन महारास्ट में महिलाओं के लिए आपत्ती जनक बयान देने का ट्रेंड लोग प्रतिनीदी और मंत्रियों के तहत हो रहा हमें दिखाई दे रहा है जिसका हम निशेद करते हैं 20 दिन पहले ही शिवसेना के मंत्री गुल नहीं माना जाएगा इतना ही नहीं शिवसेना के सांसत संजय जी रौवट जीनों ने प्रसिद्धी माध्यमों के सामने भारतीय जनता पार्टी के नेता उंँको गाली देने का काम किया क्या यहां अपत्ती जनक नहीं हैrigATEान कीमों किया है संजय जी राउत इन दोनों के उपर गुणना दर्श किया जाए महराज की सरकार लोगों की अभिवेक्ति की आजादी च्छीन नहीं जब भाजपा सांसद हिमा मालिन जी की बारे में अभद्रवानी का प्रयोग किया जाता है वह भी वर्तमान महराज सरकार के मंत्री द्वारा कोई कारवाई नहीं और वही पर भाजपा कारे करता अपने अभिवेक्ति के तहट यदि कुछ ट्वीटर पर लिखे तो महराज की सरकार पुलीस का दुरूप्योग करते हुए उनको कारवाई तो करती है पर दो-दो घंटे पुलीस स्थाने में उन्हें परेशान किया जाता है इसके पूर्व कभी भी पुलीस खेमे का इतना दुरूप्योग कोई अन्य सरकारों ने नहीं किया वसुली तो वसुली पर अपना पॉलिटिकल हिसाब चुकता करने के लिए भी महराज की सरकार मुंबई और महराज पुलीस का दुरूप्योग कर रही है यहान निंदनी है अगर आप ये कारिक रव यूटूब पर देख रही है तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पर देख रही है तो हमारे पीच को लाइट करना ना भूलें